जय माँ दुर्गा। स्वागत है दोस्तों आप सभी को SUBHRA'S KITCHEN AND VLOGS में। दोस्तों कैसे हैं आप सब? I hope आप सब अच्छे होंगे। तो चलिए दोस्तों शुरू करते हैं आज का ब्लॉग। गुड मॉर्निंग दोस्तों।
आन तो बेटा बापा हेलमेट है।
तो यहाँ पर मेरे हस्बैंड निकल रहे हैं गाँव के लिए, खेती हो रहा है गाँव में।
हेलमेट।
तो ये वीडियो है संडे मॉर्निंग का, सुबह का करीबन फाइव थर्टी एम हुआ था। बाहर बारिश हो रहा है, रात से ही हो रहा था बारिश, अभी भी हो रहा था, पर क्या करें, खेती के लिए तो जाना ही पड़ेगा। तो इन्होंने वहाँ पर पहन लिया था हेलमेट और रेनकोट और निकल गए थे गांव के लिए। तो ये देखिए अभी भी बारिश हो रहा है, पानी के बूंदे टपक रहे हैं देखिए, पर काम के लिए तो जाना ही पड़ेगा। तो अब दोनों माँ बेटी आ गए हैं घर। तो दोस्तों ये वक्त है सुबह का, करीबन ग्यारह बजा था। हम सब घूमने जाने वाले थे तो इसलिए तैयार हो रहे थे। तो साइन यहाँ पर जिद्दी कर रही है कि वो घर पे ही रुकेगी, नहीं जाएगी बाहर। तो ये देखिए मुंह मोड़ रही है। अब ये देखिए सारे चीज़ें निकाल कर इधर के उधर, इसका काम ही है। तो यहाँ पर भाभी जी मुझे पहना रही थी मंगलसूत्र, जो वो खुद लेके आई थी। तो thank you भाभी। बर्थडे तो रियू का था पर गिफ्ट मुझे भी मिल गया था, बहुत अच्छा लग रहा है देखिए। तो यहाँ पर हम सब हो गए हैं तैयार, बस पास में ही जाना था तो इसलिए सब जैसे थे वैसे ही निकल पड़े हैं। तो ये देखिए चल रहे हैं सब घूमने के लिए। सामने दोनों मामा भांजी बैठे हुए हैं, बड़ी बेटी और उसका मामा मेरे बड़े भैया। तो दोस्तों भैया भाभी और बच्ची के साथ किस तरीके से सारा दिन गुजर गया पता ही नहीं चला। संडे के शाम को वो लोग चले गए थे घर। तो शाम को घर एकदम सुना सुना सा लग रहा था, कुछ भी काम करने का मन ही नहीं था। तो ये देखिए ये जो वीडियो है ये मंडे सुबह का है। बाहर देखिए अभी वक्त हो गया था, वैसा ही सिक्स ए एम के आसपास ही था। तो यहाँ पर मैं दोनों बच्चियों की यूनिफॉर्म को आयरन कर रही हूँ। तो दोस्तों आयरन ख़त्म करके यहाँ पर मैं बना रही हूँ ब्रेकफास्ट। तो ये देखिए कढ़ाई में मैंने तेल को पहले से ही निकाल कर गर्म होने के लिए रख दिया है, गैस को ऑन करके। तो रात से ही मैंने भिगो के रखा था उड़द की दाल और चावल को। तो सबसे पहले बस थोड़ा सा ही ग्राइंडिंग करूँगी, दोनों बेटियों के लिए ही, बाद में बाकी सारा ग्राइंडिंग करूँगी।
तो दोस्तों, इनके लिए आज मैं बनाऊँगी बड़ा। तो सिंपल तरीके से बस नमक ही डाल के करूँगी। तो यहाँ पर मैंने ग्राइंडिंग कर लिया है उड़द की दाल और चावल को। एक बर्तन में निकाल लूँगी ये देखिए। अब इसमें बस थोड़ा सा ही नमक डालूँगी स्वाद के अनुसार और कुछ नहीं डालना है। अगर आप इसमें थोड़ा सा कड़ी पत्ता को भून के या फ्राई करके डालेंगे, थोड़ा सा जीरा, थोड़ा सा अदरक कद्दूकस करके प्याज डालेंगे तो टेस्ट बहुत अच्छा आता है। पर क्या करें, बच्चों के लिए बना रही हूँ, उनको ये सारी चीज़ें पसंद नहीं। बड़े में अगर डाल दो तो बस सिंपल तरीके से थोड़ा सा नमक ही डाल के बना रही हूँ। तो यहाँ पर पहले बना रही हूँ बड़ी बेटी के लिए, ये देखिए बड़ा साइज़ का जो बीच में होल होता है उस तरीके से बना रही हूँ। छोटी बेटी के लिए छोटे साइज़ का बनाऊँगी, उसको पसंद नहीं है। ये जो होल साइज़ का, होल वाला बड़ा साइज़ का बनाती हूँ वो नहीं खाएगी। तो पहले यहाँ पर मैंने बना लिया है बड़ी बेटी के लिए, ये देखिए। दोनों के लिए बस थोड़ा थोड़ा ही करूँगी, बाद में हम लोगों के लिए भी करूँगी। तो ये देखिए दोस्तों, यहाँ पर एक कप में मैंने निकाल लिया है दूध, उसमें डाल दिया बॉर्नवीटा, थोड़ा सा चीनी डाल दिया है। इसमें बड़ा हो गया था इस बीच तो मैंने बड़ा को पहले निकाल लिया। तो आज संडे है तो बस दोनों बेटियों के लिए ही बनाऊँगी बड़ा, और बाकी का पेस्ट जो है वो रख लूँगी। तो थोड़ा सा चीनी डाल के मिला लिया बॉर्नवीटा को। अब यहाँ पर मैं पैक कर रही हूँ बड़ी बेटी का टिफ़िन बॉक्स। तो ये देखिए, ये लेके थोड़ी सी सब्जी और बड़ा, इसको सॉस पसंद नहीं है बड़ा के साथ। तो ये देखिए दोस्तों, यहाँ पर मैं अब बना रही हूँ छोटी बेटी के लिए छोटे साइज़ का बड़ा। तो ये लेगी सॉस के साथ टिफ़िन। दोनों का पसंद बहुत अलग अलग है दोस्तों, हर घर में ये होता है। अगर दो बच्चे हो तो दोनों के पसंद बहुत अलग अलग होते हैं। तो यहाँ पर मैंने फ्राई कर लिया, तल लिया सारे बड़ा को, अब निकाल लूँगी। तो दोनों बच्चों के जाने के बाद यहाँ पर मैंने कर लिया था पूजा। तो ये डेली रूटीन है दोस्तों, दोनों बच्चे जब जाते हैं स्कूल तभी मैं करती हूँ पूजा, उसके बाद खाना बनाना शुरू हो जाता है। तो ये देखिए, इस तरीके से मैंने कर लिया है पूजा। अब आ गई हूँ किचन में। तो आज मैं सिंपल तरीके से बिना प्याज लहसुन से बनाऊँगी आज का खाना, चावल, कढ़ी, सब्जी वगैरह बनाऊँगी। तो यहाँ पर मैं वेजिटेबल्स डाल के बना रही हूँ कढ़ी। तो दोस्तों, हमारे यहाँ इसको आम्बिड़ा बोलते हैं, dahi ambila, क्योंकि मैं दही और टमाटर डाल के बनाऊँगी। आपके यहाँ क्या बोलते हैं कमेंट में लिखेगा ज़रूर। तो सबसे पहले मैंने पानी को उबाल लिया था और कद्दू और बैंगन को बड़े बड़े साइज़ में काट कर इसमें डाल दिया है।
जब पानी अच्छी तरीके से उबल जाए तभी बैंगन को डालिएगा, नहीं तो वो अच्छी तरीके से पकता नहीं है। सिकुड़ जाता है बैंगन, उसका टेस्ट बिल्कुल ही अच्छा नहीं लगेगा। तो जब पानी अच्छी तरीके से उबले तभी ऐड कीजिएगा वेजिटेबल्स को। तो मेरे पास ज़्यादा वेजिटेबल्स नहीं था तो इसलिए बस कद्दू और बैंगन से ही बना रही हूँ कढ़ी। तो यहाँ पर मैंने डाल दिया हल्दी, थोड़ा सा मिर्च का पाउडर और नमक डाल दूँगी। ये देखिए। हेलो दोस्तों, गुड मॉर्निंग। तो आज है Savan ka pehela sombar, Shiv जी का व्रत है आज। तो मैंने कर लिया है पूजा। मंदिर जा नहीं पाई दोस्तों, क्योंकि सवेरे के बाद दोनों बेटियां भी निकलती है और मेरे हस्बैंड भी जाते हैं स्कूल, तो मुझे तीनों के लिए खाना बनाना होता है, तो वक्त ही नहीं मिलता, इसलिए मैं जा नहीं पाई। कोई छुट्टी दिन देख के जाऊंगी ज़रूर। तो यहाँ पर दोनों बेटियों के लिए मैंने बना लिया था बड़ा, इनके लिए भी बना लिया है। तो ये आज लंच बॉक्स फिर से लेके जाएंगे, घर से ब्रेकफास्ट करके निकलेंगे। तो दाल चावल मैंने पहले से ही बना लिया है, अभी बना रही हूँ कढ़ी कद्दू और बैंगन डाल के। तो आज का खाना जो है दोस्तों बिना प्याज लहसुन से बनेगा, प्याज और लहसुन ऐड नहीं होगा खाने में, क्योंकि Savan ka sombar है। तो ये देखिए यहाँ पर उबल रहा है सब्जियाँ, कद्दू और बैंगन। तो एक कटोरी में, एक बर्तन में मैंने ले लिया है पानी, उसमें डाल दिया दो चम्मच बेसन। अब इसमें डाल दूंगी दही, दो बड़े चम्मच डाला है देखिए। अब अच्छी तरीके से दही, पानी और बेसन को ये देखिए इस तरीके से, जैसे कि इसका गुठली ना रहे, इस तरीके से मिला लेंगे और इसको सब्जियों में, उबलता हुआ सब्जियों में छोड़ देंगे। तो दोस्तों कढ़ी को जितना देर पकाओगे उतना टेस्ट लगता है। तो यहाँ पर मैंने थोड़ा सा मिर्च पाउडर डाल दिया है, थोड़ा सा तीखा वाला और थोड़ा सा कश्मीरी लाल मिर्च का पाउडर। तो लगभग यहाँ पर मैंने इसको दस से पंद्रह मिनट तक उबालने के लिए छोड़ दिया है, क्योंकि कढ़ी जितना उबलता है उतना टेस्टी बनता है। तो ये देखिए उबल रहा है। तो इसमें मैं छोंक लगाने के लिए टमाटर को काट के रखा था। तो मैं कभी-कभी क्या करती हूँ, पहले टमाटर को चटनी के जैसे बना के डाल देती हूँ, उसके बाद तड़का लगाती हूँ। पर आज थोड़ी सी अलग तरीके से बनाऊँगी। तेल ले लिया, तेल जब गर्म हो गया तो उसमें डाल दिया हींग, उसके बाद डाल दिया पंचफुटन का तड़का, थोड़ा सा करी पत्ता। अब देखिए सूखी मिर्च डाल दिया। तो इसको भून लूँगी थोड़ी देर, हल्का सा, ज़्यादा वक्त नहीं भूनना है। अब इसमें थोड़ा सा कश्मीरी लाल मिर्च का पाउडर डाल देंगे ताकि कलर जो है अच्छा आ जाए। तो ये देखिए इसको मिला लेंगे।
अब गैस का फ्लेम को मैंने ऑफ़ कर लिया है, कढ़ी बन के रेडी हो गया है। तो ये तड़के को अब मैं इसमें इसके ऊपर डाल दूँगी, देखिए, डाल दिया इसके ऊपर। तो ये देखिए, ये प्रोसेस पहले भी करती हूँ, पर आज मैं बाद में कर रही हूँ। टमाटर को बचा हुआ तेल में डाल दिया, ऊपर से डाल दिया थोड़ा सा नमक और ये इस तरीके से इसको मिला के अच्छी तरीके से इसका चटनी बना लेंगे। ये देखिए, अच्छी तरीके से जब तक सारा टमाटर ना पके तब तक इस तरीके से पकाना है हमें, नहीं तो कढ़ी का टेस्ट जो है वो बिगड़ जाएगा। तो अच्छी तरीके से टमाटर को पकाना है और उसके बाद यहाँ पर छोड़ देंगे कढ़ी के ऊपर। तो कभी-कभी मैं पहले ही टमाटर को इस तरीके से पका के कढ़ी को पकते समय ही डाल देती हूँ, पर आज मैंने बाद में डाला है। तो चलिए अब अच्छी तरीके से मिला लेंगे टमाटर को, तड़के को कढ़ी के साथ। तो ये देखिए दोस्तों, बन के रेडी है हमारा वेजिटेबल का कढ़ी। तो ज़रूर ट्राई कीजिए एक बार, इस तरीके से बनाइए। तो दोस्तों, वक्त हो गया था रियू के आने का, पर आज मैं उसको लेने नहीं जाऊंगी क्योंकि आज मामी जी उसको लेके आएंगे, रियू को और उनकी बेटी सिद्धि को लेके आएंगे। तो बाहर थोड़ा सा धूप हो रहा है, तो सारे कपड़े मैंने साफ करके धूप में टांग लिया है सूखने के लिए। तो आज का सारा काम मेरा ख़त्म हो गया है, खाना बनाना, घर का क्लीनिंग सब कुछ ख़त्म हो गया है। तो मैं जाऊंगी मामी जी के घर, कुछ देर बैठूंगी, बातचीत करूंगी, क्योंकि घर में मैं बोर हो रही हूँ अकेले अकेले बैठकर। तो जा रही हूँ अभी मामी के घर, आते वक्त रियू को लेके आऊँगी। मामी जब रियू के लेके आएंगे तभी मैं आऊँगी उसको लेके अपने साथ। तो तब तक दोस्तों मैं जा रही हूँ मामी जी के घर, कुछ देर बैठूंगी और आऊँगी। तो ये देखिए दोस्तों, जब मैं मामी जी के घर में थी तो वहाँ पर ये बेचने आए थे, तो मैंने ख़रीद लिया है थोड़ा सा चना और दाल। तो आप स्टोर कर दूँगी। तो पहले एक डिब्बे में, एक कंटेनर में मैंने चना को रख लिया, क्योंकि बारिश का मौसम है, अगर ज़्यादा देर बाहर रहेगा तो ये जो है एयर की वजह से क्रंची नहीं रहेगा। तो अब मैं एक कंटेनर में, दूसरा वाला कंटेनर में दाल को रख रही हूँ और बचा हुआ दाल को एक पॉलीथीन में रख के बड़ा वाला जो स्टील का कंटेनर है वहाँ पर रख लूँगी। तो दोस्तों, मैंने रात को वीडियो नहीं बनाया था रात के खाने का, क्योंकि शाम को मौसी जी के घर पूजा था तो उन्होंने बुलाया था, वहाँ चली गई। तो आते आते रात का सात बज गया था, तभी मैं बच्चों के पास बैठी, कुछ देर पढ़ाई की, उसके बाद खाना बनाई। तो दोस्तों, आप सभी को मेरी तरफ से और मेरी लाडो की तरफ से बहुत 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 शुक्रिया। आप लोगों ने बहुत सारे गुड विशेस और आशीर्वाद दिया है मेरी बेटी को। तो दोस्तों, जीवन में और कुछ नहीं, बस बड़े बुजुर्गों के आशीर्वाद और सबके गुड विशेस ही चाहिए।
तो दोस्तों, आज का ब्लॉग को यही रखते हैं। आगे फिर मिलेंगे एक नए ब्लॉग के साथ। तब तक दोस्तों, गुड नाइट।